तो दोस्तों, जिसका था आपको इंतज़ार, studio tour लेके आ गए हैं हम आपके लिए। तो चलिए अपना न्यू studio अनबॉक्स करते हैं। तो पर्दा हटाया जाए। तो ये है अपना कुछ नया studio. जय बजरंगबली दोस्तों, मेरा नाम है अपूर्व चौकन। आप देख रहे हो आज का मेरा studio tour. Let's begin the tour. तो ये है दोस्तों अपना पहला बैकड्रॉप। मैंने दो बैकड्रॉप बनाए हैं। तो दोनों ही बैकड्रॉप पे दोस्तों मैंने एशियन पेंट का रॉयल एलिमेंसर यूज़ किया है, वो भी मैट में दोस्तों, ताकि शूट के टाइम लाइट की क्वालिटी ख़राब ना हो और वॉल एकदम प्रीमियम फील हो। और साथ ही दोस्तों मैंने वॉल पे ये वुड स्टिक्स लगाई है। मैं अभी इसको हटा दूंगा क्योंकि ये थोड़ा सा ऑफ लगता है इस वॉल के हिसाब से। मैं यहाँ पे कुछ फ़ोटो फ्रेम्स या पोस्टर लगाने का प्लान कर रहा हूँ। कमेंट करके बताओ क्या यहाँ पे बेस्ट रहेगा। बात करें तो दोस्तों पहले हमने लगा रखी है बुक शेल्फ। यहाँ पे ढेर सारी बुक है और करंटली मैं कांट हर्ट मी रीड कर रहा हूँ बाय डेविड गोगिंस। एक ही फाइटिंग स्टैचू है, हैरी पॉटर्स के वॉन्ड है। तो ये है दोस्तों अपनी डेस्क एंड चेयर। यहाँ पे मेरी स्क्रिप्ट राइटिंग बुक रखी है। और आप सोच रहे होगे ये पेपर्स क्या हैं। ये पेपर्स दोस्तों मैं डेस्क के ऊपर लगा लेता हूँ अनबॉक्सिंग के बैकग्राउंड चेंज करने के लिए या टेबल टॉप का कलर चेंज करने के लिए ये यूज़ आ जाते हैं। ये है दोस्तों मेरी चेयर, कुछ एंटीक टाइप की चेयर है दोस्तों। चलो देखते हैं टेबल के अंदर क्या क्या है। वैसे टेबल के ऊपर मैंने लगा रखा माइक स्टैंड। पाउच के अंदर दोस्तों मेरे कुछ केबल्स हैं। सेकंड में दोस्तों सिर्फ बिल्स रखे हुए हैं, जो भी आइटम मैंने परचेज़ कर रखे हैं। अब चलते हैं दोस्तों अपने बेस्ट कॉर्नर की तरफ। ये लाइट लैम्प दोस्तों मैंने खुद बनाया है, डीआईवाई। आप इसका वीडियो चेकआउट कर सकते हो। वॉल ज़्यादा खाली खाली लग रही थी दोस्तों, तो मैंने राधा कृष्ण की एक एक थ्री डी पेंटिंग लगा दी है दोस्तों, क्योंकि इसके अंदर टेक्सचर है। और यहाँ आ जाते दोस्तों अपने दो कैमरे। ये कैनन का EOS six hundred D है, ये है गोप्रो हीरोज फाइव ब्लैक। अभी एक वीडियो के लिए दोस्तों मैं बहुत ही जल्दी गोप्रो का यूज़ करने वाला हूँ। और ये है दोस्तों कुछ फैंसी रबड़्स, और भी बहुत सारी बुक्स है दोस्तों मेरे पास।
कुछ सीडीज़, कुछ मैगजीन्स, इस पर तो यही सब है। और ये है अपना दोस्तों आर्ट कॉर्नर। कलर्स है दोस्तों मेरे पास डिफरेंट टाइप्स के, पेंटिंग बुक, अपनी चेयर, ये बड़ा सा ग्लास। इस ग्लास का वेट सुन के हैरान हो जाओगे दोस्तों, पूरे एक किलो का ये गिलास है। फैंसी पीस है दोस्तों ये, वैसे आप चाहो तो इसमें कुछ डाल के पी भी सकते हो। और अब आ जाते हैं दोस्तों अपने ब्लाइंड्स की तरफ। इसी के पीछे दोस्तों मैंने जुगाड़ कर रखा है, हाँ बहुत बड़ा जुगाड़ू भी तो हूँ। एसी को मैंने फिट कर रखा है दोस्तों, पर उसको फिट नहीं करवाया है मैंने, उसको क्या नाम है पन्नियों से रैप कर रखा है ताकि हवा बाहर ना निकले। और यहाँ पे ये अपना एनाकोंडा, क्योंकि studio बहुत ही बड़ा है दोस्तों और ये studio थर्ड फ्लोर पे है, तो यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है। इसके लिए मैंने ये एंडा को एनाकोंडा लगा रखा है, जहाँ पे मुझे कूलिंग चाहिए मैं वहाँ पे इसको मूव कर सकता हूँ। गिर गया ये तो, कोई नहीं दोस्तों, ये तो वापस लग जाएगा। मैंने इसको ढीला ही लगा रखा था ऐसे ही। और अब आप सोच रहे होगे कि मैं गेमिंग कहाँ पे करता हूँ, तो गेमिंग करता हूँ दोस्तों मैं यहाँ पे। तो ये रही दोस्तों मेरी पहली की लाइट, वो है मेरी फिल लाइट, वो है मेरा पी एस फाइव। सामने ही मैंने टीवी का कुछ जुगाड़ कर रखा है। गेमिंग करते टाइम दोस्तों मैं टेबल आगे कर लेता हूँ और बैकग्राउंड में सेम बैकग्राउंड आता है। वैसे मैंने एक और बैकग्राउंड बनाया है, तो थोड़ी देर में हम उस पर चलने वाले हैं। ये रहा दोस्तों अपना ट्राईपोड, इसकी भी अनबॉक्सिंग बाकी है। तो यही था दोस्तों अपना पहला बैकग्राउंड। अब चलते हैं अपने सेकंड बैकग्राउंड पे। तो चलिए दोस्तों आ गए हम अपने सेकंड बैकड्रॉप पे, तो इसका भी पर्दा हटाया जाए। तो ये है दोस्तों अपना सेकंड बैकड्रॉप, कैसा लगा? तो ये है दोस्तों अपना सेकंड बैकड्रॉप। यहाँ पे मैंने एक सोफ़ा लगा रखा है, वो गिटार है अपना, एक फैंसी छाता है, और ये है दोस्तों a precious human life, pause करके आप पढ़ सकते हो। इस तरफ है दोस्तों अपना कारपेट, ये टेबल, छोटे मोटे आइटम है इस पे दोस्तों। अभी 2011 डेल मॉडल लैपटॉप है दोस्तों, जो अभी चलता नहीं है। ये मेरा पंचिंग बैग है, मैंने अभी के लिए हटा रखा शूट के लिए, यहाँ पे लगा हुआ था ये। शीशो चेयर है दोस्तों, कभी मूड ख़राब हो या बोर हो रहे हो तो बाहर का व्यू लेते लेते एकदम मस्त यहाँ पे बैठ जाता हूँ। और वो है दोस्तों मेरा स्टोर रूम समझ लो आप, चाहे गैराज समझ लो। हर एक टेक यूट्यूबर का दोस्तों ये एरिया ऐसा ही होता है। यहाँ पे सारे अनबॉक्सिंग आइटम है या जो अनबॉक्स होने हैं वो भी यही है। कुछ पेंट्स के डिब्बे, एक स्पीकर बॉक्स रख रहेगा दोस्तों, कभी गाने वाने सुनने हो उसके लिए। कुछ टूल्स रखे हैं दोस्तों यहीं पे। और ऊपर है दोस्तों मेरा साइकिलिंग का सामान, साइकिलिंग का गियर है, उसके रैक है। साइकिलिंग से याद आया दोस्तों, साइकिलिंग पे एक बहुत ही तगड़ा वीडियो आने वाला है, सो वेट फॉर दैट. और आपको दिखाता हूँ बाहर का व्यू। तो दोस्तों ये हमारे घर का कुछ व्यू आता है। ये जामुन का पेड़ लगा हुआ है, इसमें अभी जामुन लगने वाले हैं।
वो कुछ नीचे का व्यू ऐसा है। पेड़ पौधों की दोस्तों कोई कमी नहीं है अपने घर में। तो दोनों बैकड्रॉप के बीच में दोस्तों कुछ इतना एरिया है, यहाँ से वहाँ तक का एरिया दोस्तों अपना ही है। ये बीच का एरिया खाली है दोस्तों। अभी मैं दोस्तों अपनी पर्सनल जिम, अपनी workshop, chill area, chill party area सब बनाने वाला हूं दोस्तों। तो यही था दोस्तों आज का studio tour. अब अगले वीडियो से दोस्तों हम अनबॉक्सिंग स्टार्ट करने वाले हैं। Thanks for watching this video, share and subscribe it. Good bye.